नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका मित्र सर्वमित्र और The Masla में मसला बड़ा है। मसला यह है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी साहब ने लॉकडाउन 4 का ऐलान कर दिया है, लेकिन ये नए रंग रूप में होगा, इस पर चर्चा करेंगे। मसला यह है कि देश के प्रधानमंत्री मोदी साहब ने 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज का ऐलान किया है। इस पर आप कितना यकीन करते हैं, इसको आप कैसे देखते हैं? तीसरी बात, आत्मनिर्भर बनने की बात कही है। चौथी बात, लोकल वोकल अपनाने की बात कही है। इन सब पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले 20 लाख करोड़ रुपए आर्थिक पैकेज का जो ऐलान किया है, इस पर आप लोग कितना यकीन करते हैं? आप इस एपिसोड को पूरा देखना और आपको लगेगा कि मैं आपके दिल की बात बोल रहा हूं। क्या 20 लाख करोड़ रुपए को ठीक उसी तरह देखा जाना चाहिए और उसी तरह यकीन किया जाना चाहिए जैसे आपके खाते में 15 लाख रुपए आने की बात कही गई थी? क्या 20 लाख करोड़ रुपए को उसी तरह देखा जाना चाहिए जैसे हमारे देश में हवाई चप्पल वालों को हवाई जहाज में बैठाने की बात कही गई थी? क्या ठीक उसी तरह देखा जाना चाहिए किसानों की आमदनी दुगनी करने की बात कही गई थी? क्या उसी तरह देखा जाना चाहिए कि विदेशों से काला धन वापस लाया जाएगा? क्या उसी तरह देखा जाना चाहिए कि हमारे देश में कई शहर स्मार्ट सिटी बनेंगे? क्या उसी तरह देखा जाना चाहिए कि जब नोटबंदी का ऐलान किया था तो हमारे देश के पीएम साहब ने कहा था कि इससे आतंकवाद की कमर टूट जाएगी, लेकिन आज भी हम सुनते और देखते हैं कि हर हफ्ते 10 दिन बाद हमारे देश के वीर जवान शहीद हो रहे हैं वहां जम्मू कश्मीर में बॉर्डर पर। तो कुल मिलाकर ये 20 लाख करोड़ रुपया, और भी कोई बात हो तो वो आप हमें कमेंट के जरिए लिखकर भेज सकते हैं अगर आपके मन में कुछ और भी चल रहा है तो। तो 20 लाख करोड़ रुपया ये सुनाई तो देगा, लेकिन हो सकता है ये दिखाई नहीं देगा। सुनाई कैसे देगा कि मीडिया वाले अब अगले कई दिन तक इस 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की बात करेंगे, इस पर चर्चा करेंगे और आपको ये लगातार सुनाई देगा। हाँ, हो सकता है कि कुछ उद्योगपतियों को इसका फायदा हो। जैसे हमारे देश में पहले कई बड़े-बड़े उद्योगपति इस देश का पैसा खाकर विदेशों में भाग गए और आज तक वापस नहीं आए और ना ही हम उनको लेकर आ पाए। अब आते हैं जो दूसरे नंबर की बात है, आत्मनिर्भर बने। बिल्कुल, पहले भी हम आत्मनिर्भर हैं। हमारे देश का मजदूर, गरीब तबका जो इतने सैकड़ों किलोमीटर पैदल चल रहा था इस लॉकडाउन में, अपने घरों की तरफ जा रहे थे, उनकी चप्पल घिस गई। ना सिर्फ घिस गई बल्कि चप्पल टूट गई, जिसके बारे में कहा जा रहा था कि हवाई चप्पल वालों को हवाई जहाज में बैठाया जाएगा। तो उसके लिए तब क्या किया सरकार ने?
किसानों की बात करते हैं। किसान पहले भी आत्मनिर्भर है, मजदूरों ने देख लिया है, किसानों ने देख लिया है इस लॉकडाउन में कि उनके लिए सरकार क्या कर रही थी। किसानों की फसल खरीदी गई, लेकिन लटका लटका कर कैसे खरीदी गई, आज तक भी पूरी नहीं खरीदी है। और उनका जो पैसा बनता है वो इतने दिन बाद भी उनके पास नहीं पहुंचा, तकरीबन एक महीना होने वाला है। तो किसान को और आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा, मजदूर को और आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा, छोटे दुकानदार वालों को और आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा। सरकारों के सहारे जिंदगी नहीं जी सकते हम। अब आते हैं जो लोकल वोकल की बात कही गई है, बिल्कुल ठीक बात है, लोकल अपनाना चाहिए, जो लोकल सामान है उसको खरीदा जाना चाहिए ताकि हमारे देश की जो आर्थिक व्यवस्था हो वो मजबूत हो और यहाँ के लोगों को फायदा मिले। लेकिन क्या जो सरकारों में बैठे लोग हैं, जो नेता लोग हैं, क्या वो विदेशी जो सामान है उसको छोड़ देंगे? क्या जो बड़ी-बड़ी गाड़ियों में वो घूमते हैं, जो विदेशी गाड़ियां हैं, उनको छोड़ देंगे? क्या विदेशों में जाना छोड़ देंगे? क्या विदेशों में जो उनके बच्चे पढ़ते हैं उनको वापस लाकर यहीं पर पढ़ाएंगे? और जो विदेशी सूट बूट पहनते हैं, विदेशी ब्रांड का सूट बूट और चश्मे लगाते हैं, क्या उनको छोड़ देंगे? अगर वो छोड़ देंगे तो हम सब छोड़ने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल, यहाँ की चीज़ें भी बहुत अच्छी हैं, यहाँ की चीज़ें भी ब्रांड बन सकती हैं, लेकिन ये सभी को करना होगा। ये सिर्फ जनता करे ऐसा नहीं होगा, ये सभी को छोड़ना पड़ेगा। सो दोस्तों, ये तीन चार बड़ी बातें हैं जो प्रधानमंत्री साहब ने की हैं, इस पर आप कितना यकीन करते हैं? वैसे अब ये बड़ा जो ऐलान किया, मतलब देश के प्रधानमंत्री ने बड़ा ऐलान किया, लेकिन काफ़ी लोगों ने उसको भी सीरियस नहीं लिया। और अगर देश का प्रधानमंत्री कोई बड़ा ऐलान करता है और लोग उसको सीरियस नहीं लेते, तो ये भी एक बड़ी बात है, ये भी एक बड़ा मसला है। अब आते हैं कि लॉकडाउन 4 का ऐलान कर दिया है, लेकिन इसकी घोषणा आगे होगी 18 तारीख से पहले कि इसका रंग और रूप क्या होगा। कुल मिलाकर जैसा प्रधानमंत्री साहब ने बोला कि ये कोरोना तो बहुत लंबा चलेगा, अभी कई महीने और चलेगा, लेकिन ऐसे में काम धंधे भी चलने चाहिए ताकि जो अर्थव्यवस्था है वो भी चले। तो हो सकता है ये लॉकडाउन 4 में और भी बहुत ज़्यादा छूट जो है वो आप लोगों को मिल जाएगी। काफ़ी जो काम धंधे हैं वो शुरू हो जाएंगे, ज़्यादातर काम धंधे लगता है कि वो शुरू हो जाएंगे, मतलब आप सब काम करने लग जाएंगे, लेकिन लॉकडाउन रहेगा, कुछ जो पाबंदियां वो रहेंगी, लेकिन वो छोटी-मोटी हो सकती हैं। देखना होगा कि क्या ऐलान उसमें किया जाता है, कैसा और रंग और रूप होगा इस लॉकडाउन 4 का। लेकिन दोस्तों, बड़ी बात, बड़ा मसला वो आपने देख लिया है कि 20 लाख करोड़ रुपया आर्थिक पैकेज, उसमें आरबीआई ने जो पहले घोषणा की है वो भी शामिल होगा। लेकिन आरबीआई ने एक घोषणा यह भी की थी कि आपको ईएमआई देने की ज़रूरत नहीं है तीन महीने तक, आप ईएमआई ना दीजिएगा। लेकिन अगर आप ईएमआई नहीं देंगे तो जो बैंक है इतना ब्याज लगाकर आपको दे देंगे कि वो आपके लिए भरना मुश्किल हो जाएगा। क्यों नहीं साफ किया गया जैसा विदेशों में किया गया है कि भाई तीन महीने तक आपको कोई ईएमआई नहीं देनी और उस पर कोई भी ब्याज नहीं लगेगा, लेकिन ये नहीं कहा गया। तो कहीं ये 20 लाख करोड़ रुपया ठीक वैसा तो नहीं है? सो दोस्तों, इस मसले पर आपकी राय क्या है? आप भी हर पहलू पर अपने विचार दीजिएगा, अपनी राय दीजिएगा कमेंट के माध्यम से। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, हर नागरिक तक पहुंचे। और अगर इस वीडियो को आप The Masla के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन दबाना है। और अगर आप facebook पेज पर देख रहे हैं तो facebook पेज को लाइक करना है, वो इसलिए क्योंकि जो हमारा अगला मसला होगा, जो हमारी अगली वीडियो होगी, चाहे वो इस दौर से जुड़ी हुई है, मतलब लॉकडाउन से जुड़ी हुई है, चाहे किसान से, मजदूर से जुड़ी हुई है, या व्यापारी से जुड़ी हुई है, या स्टूडेंट से जुड़ी हुई है, या सरकार की कोई नई अपडेट के साथ जुड़ी हुई है, वो आप तक उसी समय पहुंच सके। धन्यवाद, नमस्कार।